प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
24 जनवरी बुधवार। पहला पाठ सैमुअल का दूसरा ग्रंथ अध्याय सात वाक्यांश चार से सत्रह। मैं तुम्हारे पुत्र को तुम्हारा उत्तराधिकारी बनाऊँगा और उसका राज्य बनाए रखूँगा। प्रभु की वाणी नातान को यह कहते हुए सुनाई पड़ी, मेरे सेवक दाऊद के पास जाकर कहो, प्रभु यह कहता है, क्या तुम मेरे लिए मंदिर बनवाना चाहते हो? जिस दिन मैं इस्राएलियों को मिस्र देश से निकाल लाया, उस दिन से आज तक किसी भवन में निवास नहीं किया। मैं तंबू में रहकर उनके साथ भ्रमण करता रहा। जब तक मैं इस्राएलियों के साथ भ्रमण करता रहा, मैंने कभी किसी से यह नहीं कहा, तुम मेरे लिए देवदार का मंदिर क्यों नहीं बनाते हो? मैंने किसी न्यायकर्ता से, जिसे मैंने अपनी प्रजा चराने के लिए नियुक्त किया था, ऐसा निवेदन नहीं किया। इसलिए मेरे सेवक दाऊद से यह कहो, विश्वमंडल का प्रभु कहता है, तुम भेड़ें चराया करते थे और मैंने तुम्हें चरागाह से बुलाकर अपनी प्रजा इस्राएल का शासक बनाया। मैंने तुम्हारे सब कार्यों में तुम्हारा साथ दिया और तुम्हारे सामने तुम्हारे सब शत्रुओं का सर्वनाश कर दिया है।
मैं तुम्हें संसार के सबसे महान पुरुषों की जैसी ख्याति प्रदान करूँगा। मैं अपनी प्रजा इस्राएल के लिए भूमि का प्रबंध करूँगा और उसे बसाऊँगा। वह वहाँ सुरक्षित रहेगी। कुकर्मी उस पर अत्याचार नहीं कर पाएँगे। ऐसा पहले हुआ करता था जब मैंने अपनी प्रजा इस्राएल का शासन करने के लिए न्यायकर्ताओं को नियुक्त किया था। मैं उसे उसके सब शत्रुओं से छुड़ाऊँगा। प्रभु तुम्हारा वंश सुरक्षित रखेगा। जब तुम्हारे दिन पूरे हो जाएँगे और तुम अपने पूर्वजों के साथ विश्राम करोगे तो मैं तुम्हारे पुत्र को तुम्हारा उत्तराधिकारी बनाऊँगा और उसका राज्य बनाए रखूँगा। वह मेरे आदर में एक मंदिर बनवाएगा और मैं उसका सिंहासन सदा के लिए सुदृढ़ बना दूँगा। मैं उसका पिता होऊँगा और वह मेरा पुत्र होगा। यदि वह बुराई करेगा तो मैं उसे दूसरे लोगों की तरह बेंत और कोड़ों से दंडित करूँगा, किंतु मैं उस पर से अपनी कृपा नहीं हटाऊँगा, जैसा कि मैंने साउल के साथ किया, जिसे मैंने तुम्हारे लिए ठुकराया। इस तरह तुम्हारा वंश और तुम्हारा राज्य मेरे सामने बना रहेगा और उसका सिंहासन अनंत काल तक सुदृढ़ रहेगा। नातान ने दाऊद को यह सब बातें और यह सारा दृश्य बताया। यह प्रभु की वाणी है।
संत मार्कुस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय चार वाक्य एक से बीस तक। ईसा किसी दिन समुद्र के किनारे शिक्षा देने लगे और उनके पास इतनी भीड़ इकट्ठी हो गई कि वो समुद्र में एक नाव पर जा बैठे और सारी भीड़ समुद्र के तट पर बनी रही। उन्होंने दृष्टांतों में उन्हें बहुत सी बातों की शिक्षा दी। शिक्षा देते हुए उन्होंने कहा, सुनो, कोई बोने वाला बीज बोने निकला। बोते बोते कुछ बीज रास्ते के किनारे गिरे और आकाश के पक्षियों ने आकर उन्हें चुग लिया।
कुछ बीज पथरीली भूमि पर गिरे, जहाँ उन्हें अधिक मिट्टी नहीं मिली। वे जल्दी ही उग गए, क्योंकि उनकी मिट्टी गहरी नहीं थी। सूरज चढ़ने पर वे झुलस गए और जड़ न होने के कारण सूख गए। कुछ बीज कांटों में गिरे और कांटों ने बढ़कर उन्हें दबा दिया, इसलिए वे फल नहीं लाए। कुछ बीज अच्छी भूमि पर गिरे, वे उगकर फले फूले और तीस गुना या साठ गुना या सौ गुना फल लाए। अंत में उन्होंने कहा, जिसके सुनने के कान हों वह सुन ले। ईसा के अनुयायियों और बारहों ने एकांत में उनसे दृष्टांतों का अर्थ पूछा। ईसा ने उत्तर दिया, तुम लोगों को ईश्वर के राज्य का भेद जानने का वरदान दिया गया है। बाहर वालों को दृष्टांत ही मिलते हैं, जिससे वे देखते हुए भी नहीं देखें और सुनते हुए भी नहीं समझें। कहीं ऐसा ना हो कि वे मेरी ओर लौट आएं और मैं उन्हें क्षमा प्रदान कर दूँ। ईसा ने उनसे कहा, क्या तुम लोग ये दृष्टांत नहीं समझते? तो सब दृष्टांतों को कैसे समझोगे? बोने वाला वचन बोता है। जो रास्ते के किनारे हैं, जहाँ वचन बोया जाता है, ये वे लोग हैं जिन्होंने सुना है, परंतु शैतान तुरंत ही आकर वो वचन ले जाता है जो उनके हृदय में बोया गया है। इस प्रकार जो पथरीली भूमि में बोए जाते हैं, ये वे लोग हैं जो वचन सुनते ही उससे प्रसन्नता से ग्रहण करते हैं, किंतु उनमें जड़ नहीं है और वे थोड़े ही दिन दृढ़ रहते हैं। वचन के कारण संकट या अत्याचार आ पड़ने पर वे तुरंत विचलित हो जाते हैं। दूसरे बीज कांटों में बोए जाते हैं। ये वे लोग हैं जो वचन सुनते हैं, परंतु संसार की चिंताएँ, धन का मोह और अन्य वासनाएँ उनमें प्रवेश कर वचन को दबा देती हैं और वो फल नहीं लाता। जो अच्छी भूमि में बोए गए हैं, ये वे लोग हैं जो वचन सुनते हैं, उसे ग्रहण करते हैं और फल लाते हैं, कोई तीस गुना, कोई साठ गुना, कोई सौ गुना। ये प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज का पहला पाठ सैमुअल के दूसरे ग्रंथ की अध्याय सात से लिया गया था।
आज के पाठ में आपने सुना, जब राजा दाऊद अपने महल में रहने लगा और प्रभु ने उसे उसके चारों ओर के सब शत्रुओं से छुड़ाया, तो राजा ने नबी नातान से कहा, देखिए मैं तो देवदार के महल में रहता हूं, किंतु ईश्वर की मंजूषा तंबू में रखी रहती है। ये ईश्वर की मंजूषा क्या थी? विधान की मंजूषा। ईश्वर ने मूसा के द्वारा इस्राएलियों को दस नियम दिए। यह दस नियम इस्राएलियों के लिए बहुत महत्वपूर्ण थे। यह दस नियम ईश्वर ने पत्थर की दो पाटियों पर लिखकर मूसा को दिया था और मूसा सीनाई पर्वत से उन पाटियों को लेकर उतर आया था। इस्राएलियों ने इन पाटियों को एक सुंदर सी मंजूषे में रखा और जहां कहीं भी वे जाते थे वहां पर इस मंजूषे को लेकर जाते थे। प्रभु के विधान की मंजूषा, प्रभु के नियमों की मंजूषा, प्रभु के पवित्र वचन की मंजूषा। ये मंजूषा इस्राएलियों के लिए ईश्वर का सानिध्य था, ईश्वर की उपस्थिति थी। ईश्वर के पवित्र वचन की ये मंजूषा, विधान की ये मंजूषा, वे जहां कहीं भी जाते थे वहां ले जाते थे और जहां भी वे पड़ाव डालते थे वहां पर अलग एक तंबू में उस मंजूषे को आदर और सम्मान के साथ रखते थे। जब शीलो में मंदिर बना, उस मंजूषे को वहां पर आदर और सम्मान के साथ रखा गया। और अब दाऊद इसराइल का राजा बन गया और यरूशलेम में अपने महल में रहने लगा। वो मंजूषे को इसराइल लेके तो आया, लेकिन एक तंबू में रखा हुआ था। इसीलिए राजा दाऊद ने नातान से कहा, मैं इतने अच्छे महल में रहता हूं, लेकिन प्रभु ईश्वर की मंजूषा तंबू में रखी हुई है। नातान ने कहा कि आप जो करना चाहे करें, लेकिन प्रभु ईश्वर ने क्या कहा? प्रभु ईश्वर ने नातान से कहा, मेरे सेवक दाऊद के पास जाकर कहो, प्रभु ये कहता है, क्या तुम मेरे लिए मंदिर बनवाना चाहते हो? जिस दिन मैं इस्राएलियों को मिस्र देश से निकाल लाया, उस दिन से आज तक मैंने किसी भवन में निवास नहीं किया। मैं तंबू में रहकर उनके साथ भ्रमण करता था। जब तक मैं इस्राएलियों के साथ भ्रमण करता रहा, मैंने कभी किसी से यह नहीं कहा, तुम मेरे लिए देवदार का मंदिर क्यों नहीं बनाते हो?
आगे प्रभु ने दाऊद से कहा, तुम भेड़ों को चराया करते थे और मैंने तुम्हें चरागाह से बुलाकर अपनी प्रजा इसराइल का शासक बनाया। मैंने तुम्हारे सब कामों में तुम्हारा साथ दिया और तुम्हारे सामने तुम्हारे सब शत्रुओं का सर्वनाश किया। आगे प्रभु कहते हैं, जब मैंने अपनी प्रजा इसराइल का शासन करने के लिए न्यायकर्ताओं को नियुक्त किया, मैं उसे उसके सब शत्रुओं से छुड़ाऊँगा। प्रभु तुम्हारा वंश सुरक्षित रखेगा। जब तुम्हारे दिन पूरे हो जाएँगे और तुम अपने पूर्वजों के साथ विश्राम करोगे, तो मैं तुम्हारे पुत्र को तुम्हारा उत्तराधिकारी बनाऊँगा और उसका राज्य बनाए रखूँगा। वही मेरे आदर में एक मंदिर बनवाएगा और मैं उसका सिंहासन सदा के लिए सुदृढ़ बना दूँगा। प्रभु ईश्वर ने दाऊद से कहा, तुम मेरे लिए मंदिर नहीं बनाओगे, बल्कि तुम्हारा पुत्र मेरे लिए एक मंदिर बनवाएगा। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज भी दुनिया भर में, विशेष करके हमारे देश में भी, प्रभु के लिए भवन बनाने के लिए होड़ लगी हुई है। गिरजाघर बनाने के लिए, मंदिर बनाने के लिए, मस्जिद बनाने के लिए होड़ लगी हुई है। लोग प्रभु के लिए बड़े-बड़े भवन बनाना चाहते हैं, लेकिन वास्तव में हम भूल जाते हैं कि प्रभु का सानिध्य हमारे साथ है। वो सानिध्य ही भवन से बढ़कर है। प्रभु के आदेशों का पालन ही प्रभु के मंदिर से बढ़कर है। यशायाह नबी के ग्रंथ की अध्याय छह उसके वाक्य एक और दो में प्रभु कहते हैं, आकाश मेरा सिंहासन है और पृथ्वी मेरा पावदान, तुम मेरे लिए कौन सा घर बनाओगे? मेरे विश्राम का घर कहाँ होगा? मैंने अपने हाथों से सब कुछ बनाया है, सब कुछ मेरा ही है। ये प्रभु की वाणी है। मैं उन लोगों पर कृपा दृष्टि करता हूँ जो विनम्र और पश्चातापी हैं और श्रद्धा से मेरी वाणी सुनते हैं। प्रभु कहते हैं कि तुम मेरे लिए कौन सा भवन बनाओगे? मैं उन लोगों में निवास करता हूँ, उन लोगों पर कृपा दृष्टि करता हूँ जो विनम्र हैं, पश्चातापी हैं और जो श्रद्धा से मेरी वाणी सुनते हैं। कुरिन्थियों के पहले पत्र के अध्याय तीन वाक्य सोलह में संत पौलुस कहते हैं, क्या आप नहीं जानते हैं कि आप ईश्वर के मंदिर हैं?
कुरिन्थियों का पहला पत्र अध्याय छह वाक्य उन्नीस में संत पौलुस कहते हैं कि आप नहीं जानते हैं कि आपका शरीर ईश्वर का मंदिर है। हम पढ़ेंगे यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय चार में उसके वाक्य तेईस और चौबीस में प्रभु यीशु समारी स्त्री से कहते हैं, वह समय आ रहा है, आ ही गया है, जब सच्चे आराधक आत्मा और सच्चाई से पिता की आराधना करेंगे। पिता ऐसे ही आराधकों को चाहता है। ईश्वर आत्मा है, उसके आराधकों को चाहिए कि वे आत्मा और सच्चाई से उसकी आराधना करें। दाऊद को दुख था कि उसने ईश्वर के लिए एक सुंदर भवन नहीं बनाया, लेकिन ईश्वर कहता है तुम भवन नहीं बनवाओगे, तुम्हारा पुत्र बनवाएगा। ईश्वर के भवन से बढ़कर ईश्वर का सानिध्य है। हम विश्वासियों को ये जानना चाहिए, ये हमेशा याद रखना चाहिए कि प्रभु का सानिध्य मेरे अंदर है, मेरे साथ है। यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय चौदह वाक्य सत्रह में प्रभु यीशु स्वयं कहते हैं, वो पवित्र आत्मा तुम में है और तुम्हारे साथ है। मंदिर आवश्यक है जहाँ विश्वासी एकत्रित हो जाएँ, लेकिन उससे भी बढ़कर प्रभु का सानिध्य है। कई मसीही लोग चर्च जाते हैं, गिरजाघर जाते हैं, लेकिन प्रभु के पास कम जाते हैं। गिरजाघर पत्थरों से बना हुआ है, लेकिन वास्तव में गिरजा यानी कलीसिया है। चर्च कलीसिया है, विश्वासियों का समुदाय है जहाँ प्रभु का निवास है। और आज का सुसमाचार संत मार्कुस के सुसमाचार के अध्याय चार से लिया गया था। आज के सुसमाचार में प्रभु यीशु हमें बीज बोने वाले का दृष्टांत सुनाते हैं। प्रभु यीशु दृष्टांतों के द्वारा अपनी शिक्षाएँ देते थे, छोटे छोटे दृष्टांतों के द्वारा, ऐसे दृष्टांत जो आम आदमी समझ पाते थे। राई के दाने का दृष्टांत, नमक का दृष्टांत, जाल का दृष्टांत, जुए का दृष्टांत, दीपक का दृष्टांत और आज बीज बोने वाले का दृष्टांत। आम आदमी इन दृष्टांतों को आसानी से समझ जाते थे और इनके जरिए लोग ईश्वर के रहस्यों को, ईश्वर के राज्य के रहस्यों को समझ पाते थे। लेकिन प्रभु के जमाने के धर्मगुरु, शिक्षक, शास्त्री इन बातों को बहुत हल्के से लेते थे।
इसीलिए प्रभु यीशु ने कहा कि तुम लोगों को इसे समझने का वरदान दिया गया है। अन्य लोग समझते नहीं हैं, इसीलिए वे मेरे पास नहीं आते हैं और उनको मुक्ति का एहसास नहीं होता है। आज का दृष्टांत है बीज बोने वाले का दृष्टांत। एक व्यक्ति बीज बोने निकलता है, कुछ बीज सड़क के किनारे गिरते हैं और चिड़िए उनको चुग लेते हैं। कुछ बीज पथरीली जमीन पर गिरते हैं और वे उगते जरूर हैं लेकिन बढ़ते नहीं हैं क्योंकि उसके नीचे पत्थर था। कुछ बीज कांटीली जमीन पर गिरते हैं और बढ़ते जरूर हैं लेकिन कांटे उनको दबा देते हैं और इसीलिए फसल नहीं होती है। लेकिन कुछ बीज अच्छी जमीन पर गिरते हैं और जमीन की गुणवत्ता के अनुसार अच्छी फसल लाते हैं। प्रभु यीशु आगे शिष्यों को समझाते हैं, बीज वचन है। प्रभु कहते हैं कि बोने वाला वचन बोता है, जो बोया जाता है वो वचन है। आज भी वचन बोया जाता है। जो रास्ते के किनारे हैं, जहाँ वचन बोया जाता है, ये वे लोग हैं जिन्होंने सुना है, परंतु शैतान तुरंत ही आकर वह वचन ले जाता है जो उनके हृदय में बोया जाता है। कई लोग वचन सुनते हैं लेकिन उनके जीवन में सड़क की तरह लोग आते जाते रहते हैं, कई बातों के लिए उनके मन में स्थान है, शैतान उन वचनों को चुग लेता है। आगे प्रभु कहते हैं, इस प्रकार जो पथरीली भूमि में बोए जाते हैं, ये वे लोग हैं जो वचन सुनते ही उसे प्रसन्नता से ग्रहण करते हैं, किंतु उनमें जड़ नहीं है और वे थोड़े ही दिन दृढ़ रहते हैं। वचन के कारण संकट या अत्याचार आ पड़ने पर वे तुरंत विचलित हो जाते हैं। उस बीज से फल उत्पन्न नहीं होता है। जो कांटों में बोए जाते हैं, ये वे लोग हैं जो वचन सुनते हैं, परंतु संसार की चिंताएँ, धन, मोह और अन्य संसार की बातें, वासनाएँ उनमें प्रवेश कर वचन को दबा देती हैं और वो फल नहीं लाता। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो वचन सुनते हैं, अच्छा लगता है, पनपता है, लेकिन चिंताएँ, संसार का आकर्षण, मोह दबा देता है। जो अच्छी भूमि में बोए गए हैं, ये वे लोग हैं जो वचन सुनते हैं, उसे ग्रहण करते हैं और फल लाते हैं, कोई तीस गुना, कोई साठ गुना, कोई सौ गुना।
एक बात स्पष्ट है, वचन या बीज एक ही है, एक ही प्रकार के हैं, लेकिन फल जमीन पर निर्भर है। हमारे आश्रम में भी हजारों लोग वचन सुनने आते हैं, लेकिन उन सबके जीवन में उन वचनों का फल या फसल देखने को नहीं मिलती है। जो सच्चे और अच्छे हृदय में वचन को ग्रहण करते हैं और उनको रखे रहते हैं, उनको पनपने देते हैं, उनके लिए अपने जीवन में स्थान देते हैं, उन वचनों की अच्छी अच्छी फसल हमें देखने को मिलता है उनके जीवन में। मेरे प्रिय भाई और बहनों, हम भी बराबर प्रभु के वचन को सुनते हैं। हमारे व्यक्तिगत जीवन में, व्यक्तिगत प्रार्थना में प्रभु हमसे बोलते हैं। पवित्र वचन के द्वारा प्रभु हमसे बोलते हैं। जब हम वचन पढ़ते हैं उस समय प्रभु हमसे बोलते हैं, वचन को सुनते हैं उस समय प्रभु हमसे बोलते हैं। लेकिन इसकी फसल हमारे हृदय के मनोभाव के अनुसार होता है। अगर हमारा हृदय खुला है, हमारे हृदय में कपट नहीं है, छल नहीं है, हम उसको ग्रहण करते हैं, अपनाते हैं, उसको हमारे जीवन में पनपने देते हैं, बढ़ने देते हैं, उस पर विश्वास करते हैं, तो वह हमारे जीवन में चमत्कार लाता है। आइए हम प्रार्थना करें। प्रभु, हम तुझे धन्यवाद देते हैं जीवन के वरदान के लिए, आज के दिन के लिए धन्यवाद देते हैं, इन सारे वचनों के लिए धन्यवाद देते हैं। हम तुझसे प्रार्थना करते हैं, हमारे हृदयों को उदार बना, हमारे हृदयों को निष्कपट बना, हमारे हृदयों को निष्कलंक बना, हमारे हृदयों को तेरे वचनों को ग्रहण करने वाले बना, हमारे जीवन में तेरे वचनों को उगने, बढ़ने, फलने देने के लिए हमें विश्वास का वरदान दीजिए। ये प्रभु यीशु, इन वचनों को सुनने वाले मेरे भाई बहनों को आशीर्वाद देना। आज का संपूर्ण दिन उनके लिए कृपा का दिन बने। हमारी इस प्रार्थना को ग्रहण कर। आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।